प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात विषय विज्ञान उड़ान कार्य पुस्तिका के एक से छः तक के जो पाठ हैं एक ही वीडियो में हल करने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों, आपकी शिकायत थी कि पहले जो मैंने वीडियोस बनाई थी उसके अंदर लिखाई साफ नहीं थी, तो अब मैंने कोशिश की है और एक से छः पाठों का एक ही वीडियो बनाया है। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और अपने साथियों को शेयर जरूर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास में पाठ एक, पादपों में पोषण। पादपों में पोषण में कार्यपत्रक एक आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। नीचे कुछ पादपों के चित्र दिए गए हैं, इन पेड़ पौधों के नाम लिखो था, ये पादप अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पर पहला जो है वो कीट बक्सी यानी घटपर्णी पादप है। इसके बाद में यहाँ पर दूसरा जो है वो कुमुदनी का फूल है, ये प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा अपना भोजन बनाता है। यहाँ पर ये नील हरित शैवाल हैं, ये भी प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा अपना भोजन बनाते हैं। ये पीपल है, ये भी प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा अपना भोजन बनाता है। ये अमरबेल है, एक परजीवी पादप है जो अपना भोजन खुद नहीं बनाता, दूसरे जीवों पर यानी दूसरे पौधे पर आश्रित होता है। आपने देखा होगा अमरबेल का तो पादप है, दूसरे पौधे के ऊपर लिपटा रहता है, उससे अपना भोजन चूसता रहता है। आगे है कार्यपत्रक दो, पौधे अपना भोजन खुद बनाते हैं, पोषण किस विधि को क्या कहते हैं? तो प्यारे बच्चों, वो विधि जो होती है वो स्वपोषण कहलाती है। इनमें परजीवी पादप कौन सा है? तो आपने ऊपर देखा अमरबेल का पादप कैसा था, परजीवी पादप था। मृदा में उपस्थित जल व खनिज खालिस्तान द्वारा अवशोषित किए जाते हैं, तो पौधे के जड़ द्वारा अवशोषित किए जाते हैं। आगे है कार्यपत्रक तीन, रमेश को भोजन करते समय जिज्ञासा होती है कि माँ तो हमें भोजन बनाकर खिलाती है, परंतु इन पौधों को भोजन बनाकर कौन खिलाता है। उसकी यह जिज्ञासा शांत हुई जब अध्यापक पादपों में पोषण पाठ पढ़ा रहे थे। उन्होंने समझाया कि पादप अर्थात पौधों की पत्तियों में एक हरे रंग का वर्णक क्लोरोफिल पाया जाता है, जिसकी सहायता से पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में मिट्टी से जल एवं खनिज तथा वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर कार्बोहाइड्रेट के रूप में अपना भोजन बनाते हैं। इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, आपको पता लग गया पौधों के अंदर क्या होता है, एक क्रिया होती है प्रकाश संश्लेषण, जिसमें पौधे अपना भोजन बनाते हैं। तो भोजन बनाने के लिए उन क्या क्या चीज़ें चाहिए? तो उनकी पत्तियों में क्लोरोफिल होता है और का, जो कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए उसको, और सूर्य का प्रकाश चाहिए, उससे कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है। आगे है पौधों में पाए जाने वाले हरे रंग के वर्णक को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है क्या कहते हैं, क्लोरोफिल कहते हैं। इसके बाद में है पौधे वायुमंडल से कौन सी गैस भोजन बनाने के लिए लेते हैं? तो प्यारे बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, उसको हम लिखते हैं सी ओ टू से, ठीक है। आगे है इसके बाद में पौधों द्वारा भोजन बनाने की विधि को क्या कहते हैं? तो प्यारे बच्चों क्या कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण। आगे है, पौधे अपना, पौधे प्रकाश संश्लेषण के लिए मिट्टी से क्या प्राप्त करते हैं? तो मिट्टी से जल व खनिज प्राप्त करते हैं। आगे है, क्लोरोफिल पौधे के किस भाग में उपस्थित होता है? तो पत्तियों में उपस्थित होता है। आगे है, किस प्रकार, किसके प्रकाश की उपस्थिति प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है? तो सूर्य के प्रकाश में। आगे है कार्यपत्रक चार। कार्यपत्रक चार में क्या है? पादपों में प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के समय पानी पत्तियों तक कैसे पहुंचता है, किस रास्ते पहुंचता है? आओ इसे देखने के लिए एक प्रयोग करें। सामग्री: दो सफेद फूल वाले सदाबहार के पौधे, दो कांच के गिलास, लाल स्याही ड्रॉपर, दो सूखी लकड़ी की डंडियां एवं पानी आपको लेना है। तो आपको क्या करना है? कार्यविधि: दो छोटे छोटे सफ़ेद फूल वाले सदाबहार के पौधे जड़ सहित उखाड़ कर जड़ों की मिट्टी को अच्छी तरह धो लें। दो कांच के गिलास लो ने एक तिहाई साफ पानी से भरकर एक गिलास के पानी में ड्रॉपर की सहायता से पंद्रह बीस बूंद स्याही की मिला दें। अब दोनों को अलग अलग सूखी लकड़ियों से बांध दो। एक पौधे को लाल स्याही वाले घोल के गिलास में और दूसरे को सादे पानी वाले में टिका दो। दोनों गिलासों को लगभग डेढ़ घंटे के लिए छाया में रहने के बाद अवलोकन करें। तो जो हमने सादे पानी में टिकाया था उसके जो पुष्प होते हैं वो सफ़ेद ही रहते हैं, और जो लाल रंग की स्याही डाल के हमने डाला था उसके पुष्प फूल जो होते हैं, पत्तियां जो होती हैं वो लाल हो जाती है। ये हम देखते हैं। तो यहाँ आपसे पूछा है, पौधों की पत्तियों को ध्यान से देखो, दोनों पौधों की पत्तियों में तुम्हें क्या अंतर दिखाई देता है? तो सादे वाले पानी में रखी पौधा फूल व पत्ती सफ़ेद दिखाई देते हैं, लाल स्याही के घोल में रखा पौधा फूल व पत्ती लाल हो जाते हैं। पौधों के फूलों को ध्यान से देखो, इनके रंग में कोई परिवर्तन हुआ तो सादे पानी में रखा सफ़ेद ही रहता है, लाल स्याही के घोल में लाल हो जाता है। आओ इस पर चर्चा करें और निम्न प्रश्नों के उत्तर जानें। पत्तियों और फूलों का रंग लाल होने का कारण क्या है? तो जड़ द्वारा अवशोषित पानी में तने, पानी तने द्वारा पत्ती व फूल तक पहुंचता है। तो जड़ के द्वारा जो पानी अवशोषित किया जाता है उसमें लाल स्याही है तो वो भी साथ चली जाती है तो लाल हो जाती हैं। पत्तियों और फूलों में लाल रंग पौधे के किस भाग द्वारा पहुंचता है? तो पहले जड़, फिर तने और फिर पत्ती के अंदर, ठीक है। आगे इसके बाद में पाठ दो, प्राणियों में पोषण। प्राणियों में पोषण में कार्यपत्रक एक है। इसमें देखो, अध्यापक छात्र छात्राओं को चित्र दिखाता है, कुत्ता, मेंढक, मनुष्य, तितली दिखाकर प्रश्न पूछता है, इन जीव जंतुओं के भोजन ग्रहण करने के तरीके बताओ। तो प्यारे बच्चों, कुत्ता आप सबने देखा है क्या करता है, पहले तो काटता है या भोजन को चीरफाड़ करता है, फिर उसको चबाता है। मेंढक पकड़ता है भोजन को, फिर निगलता है। मनुष्य चबाता है मुंह में लेकर के, फिर निगलता है। तितली भोजन को चूसती है।
आगे है कार्यपत्रक दो, पोषण की विधियों को पूर्व समझ की जांच। इसमें क्या है, पहला है जीवों में पोषण, तो स्वपोषी आएगा इस खाली स्थान में। हरे पौधे स्वपोषण स्वपोषी होते हैं। विषम पोषण में क्या आएगा, उदाहरण जंतु और मनुष्य, ये अपना भोजन खुद तैयार नहीं कर सकते, या तो पेड़ पौधों पर या दूसरे जीव जंतुओं पर आश्रित होते हैं। तो पहला प्रकार का इस सहजीवी संबंध किसमें पाया जाता है, लाइकेन में। किसका संबंध होता है, शैवाल और कवक साथ साथ रहते हैं। मृतजीवी में क्या है, उदाहरण कवक और जीवाणु हो जाएंगे। ये मरे हुए जीवों से या गली सड़ी वनस्पति से अपना भोजन ग्रहण करते हैं, तो कवक और जीवाणु। परजीवी क्या होते हैं, ये किसी दूसरे जीव के शरीर पर रहते हैं, उससे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। जैसे अमरबेल दूसरे पौधे पर रहता है, जूं और खटमल भी इसी तरीके से इसके उदाहरण हैं। कार्यपत्रक तीन, मानव के पाचन अंग पाचन तंत्र। जैसा कि आपने कक्षा छठी में भोजन के विभिन्न पोषक तत्वों के स्रोत एवं उपयोग सीखे, उसी क्रम में अब सीखते हैं कि भोजन पचता कैसे है। वह प्रक्रम जिसमें भोजन के अधिकतर पोषक तत्वों को हमारे शरीर ऐसे सरल तत्वों में बदल देता है जिनका उपयोग शरीर कर सके, पाचन कहलाता है। भोजन के पचने की क्रिया जिन अंगों में होती है उन्हें पाचन अंग या पाचन तंत्र कहते हैं। तो यहाँ पर आओ, मानव पाचन तंत्र के विभिन्न अंगों को पहचान कर उनके नाम दिए गए बॉक्स में लिखे हुए लाइन लगाकर प्रदर्शित करें। तो ऊपर जो नाम दिए गए हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखो, आहार नाल, अमाशय, मुख, क्षुदांतर, यकृत, मलाशय, बृहदांतर, मुख, गुहिका, गुदा। तो यहाँ सबसे ऊपर क्या है, मुख और मुख गुहिका है, ये आहार नाल है, और ये क्या है, अमाशय है, और यहाँ पर ये क्या है, यकृत है, ये क्या है, बृहदांतर बड़ी आंत है जिसकी लंबाई एक दशमलव पाँच मीटर होती है, और ये क्या है, क्षुदांतर है अंदर, इसकी लंबाई सात दशमलव पाँच मीटर होती है। और यहाँ पर ये मलाशय है, ये गुदा है, और यहाँ पे एक चीज़ नहीं दिखाई वो मैंने यहाँ दिखा दी है, वो क्या है, अमाशय के ठीक नीचे एक पीले रंग की ग्रंथि होती है जिसका नाम अग्नाशय है। ठीक है, आगे चलते हैं। कॉलम ए में दिए गए चित्रों का कॉलम बी में उनके कार्यों से मिलान कीजिए। तो यहाँ पर मैंने किया हुआ है, देख लो। मलाशय जो है उसमें क्या होता है, बिना पचे भोजन का भंडारण होता है। ठीक है, क्षुदांतर में क्या होता है, पाचन का पूरा होना। यकृत से क्या होता है, पित्तरस का निर्माण। लाला ग्रंथि से क्या होगा, लाला रस स्रावित होगा। बृहदांत्र में क्या होगा, जल का अवशोषण होगा। आमाशय में क्या होगा, अम्ल का निर्मोचन होगा। और कौन से अम्ल का निर्मोचन होता है, एच सी एल का होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। कार्यपत्रक पाँच में मंड की उपस्थिति की जांच तो कैसे करते हैं, तो इसमें हम देखेंगे बच्चों भोजन का पाचन जैसा कि आप जानते हैं कि मुख से शुरू होता है। जब हम भोजन को चबाते हैं तो लार में मौजूद एंजाइम टाइलिन एंजाइम कार्बोहाइड्रेट मंड को शर्करा में बदल देता है। जब हम गेहूं या चने को मुख में चबाते हैं तो मिठास का अनुभव करते हैं। यह मिठास किसकी है, शर्करा की। आओ इस बारे एक मज़ेदार क्रियाकलाप मंड की जांच के लिए करते हैं। सामग्री गेहूं का आटा, पानी, आयोडीन का घोल, बीकर, परखनलियाँ, स्टैंड और ड्रॉपर की आवश्यकता पड़ेगी। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखो, ये एक जो लड़का है इसने क्या किया है, बीकर में एक चौथाई पानी में आधा चम्मच आटा घोल लें। परखनी में दस से बारह बूंद आटे के घोल के लेकर उसमें आयोडीन की दो दो बूंद डालकर जांच लें कि आटे के घोल का रंग गहरा नीला या काला हो रहा है पहले, ठीक है। अगर उसमें कुछ नहीं मिला हुआ, पानी है सिर्फ, उसमें आयोडीन तो नीला या काला होता है। अब दो परखनलियाँ क और ख अंकित करें। परखनली क में दस से बारह बूंद आटा घोल लेकर उसमें अपनी लार पर्याप्त मात्रा में मिलाकर अच्छे से हिलाएं। पर्याप्त मात्रा में लार निकालने के लिए कुछ देर के लिए मुख में साफ रुई को रख सकते हैं। परखनली ख में दस से बीस बूंद आटा घोल लें और तुरंत इसमें लार न मिलाएं। दोनों परखनली आधे घंटे तक रखा रहने। इसके बाद दोनों परखनली में आयोडीन घोल की दो दो बूंद डालें। अब निम्न तालिका में अपने परीक्षण के परिणाम भरो। तो क्या देखोगे, जिसके अंदर आपने लार मिलाई, क के अंदर लार मिलाई, हाँ आयोडीन के साथ काला या नीला रंग आता है क्या? नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर नीला या काला रंग जब आएगा जब उसमें मंड हो, तो यहाँ तो लार मिलाने से मंड किस में बदल जाती है, शर्करा में बदल जाती है, तो रंग नहीं आएगा। ख में हमने क्या किया, लार नहीं डाली तो लार नहीं है तो नीला या काला रंग आएगा क्या? हाँ बिल्कुल आएगा, ठीक है। अब बताओ मंड पर लार क्या क्या प्रभाव, लार में उपस्थित एंजाइम मंड पर क्रिया करके उसे शर्करा में बदल दिया, इसी कारण परखनली क में आयोडीन का रंग नहीं परिवर्तित हुआ। आगे है रेशों से वस्त्र तक। तो कार्यपत्रक एक में बच्चों को गांव के भ्रमण पर ले जाएं तथा जंतु और पादप तंतुओं में अंतर स्पष्ट करें। तो जानता और रेशे कौन से होते हैं प्यारे बच्चों? जो, जो जंतुओं से प्राप्त होते हैं जैसे ऊन और रेशम। पादप तंतु कौन से होते हैं? रुई और जूट जो पादपों से प्राप्त होते हैं। अंतर क्या है, जब इनको जलाते हैं तो बाल जलने जैसी गंध आती है जानतव वालों को। पादप वालों को जलाते हैं तो इनको जलाने पर घास के जलने जैसी गंध आती है। ये जंत जंतुओं से प्राप्त होते हैं, ये पौधों से प्राप्त होते हैं। ये मजबूत कम होते हैं, ये मजबूत ज़्यादा होते हैं। कार्यपत्रक दो, भ्रमण के बाद बच्चों से पादप तथा जंतु और रेशों के चित्र चिपकाने को, यहाँ पर रुई और जूट का आपको चित्र चिपकाना है, इधर ऊन और रेशम का आपको चित्र चिपकाना है। इसके बाद में है कार्यपत्रक तीन। कार्यपत्रक तीन में क्या है, रेशम कीट का जीवन चक्र नीचे दिए गए चित्रों द्वारा दर्शाया गया है। चित्रों को पहचान कर उनका नाम लिखिए। तो पहला जो है वो ये तो रेशम कीट है, इसके बाद में ये कोकुन है, यह सहतूत की पत्ती पर अंडे हैं, ये वयस्क मादा कीट है, ये कोकुन के अंदर विकासशील कीट है। तो यहाँ पर क्या है, मैंने इनकी नंबरिंग भी कर दी है। पहले क्या होता है, पहले देखो एक नंबर पे मादा जो कीट है वो सहतूत की पत्ती पर अंडे देती है, फिर रेशम कीट निकलता है, फिर कोकून बनता है, फिर कोकून के अंदर विकासशील कीट होता है। तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच नीचे वाले में आपको क्या करना है, इनकी नंबरिंग क्रम वाइज लिखनी है।
आपके आसपास बहुत से पशु पाले जाते हैं, इनमें से कौन कौन से जंतुओं के बाल बड़े होते हैं? तो भेड़, बकरी, कुत्ता, बिल्ली, ऊँट, ये देखा होगा इनके बाल बड़े होते हैं। आपने कभी शेर या बाघ का चित्र देखा? इसकी गर्दन पर भी बड़े बड़े और घने बाल होते हैं। क्या आप शेर के बालों से रेशे या वस्त्र बना सकते हैं? यदि नहीं तो कारण देखें। तो शेर का चित्र अगर आप देखेंगे तो उसके गर्दन पर बड़े बड़े बाल होते हैं, नहीं बना सकते उससे हम तंतु, क्योंकि मोटे रुक्ष व खुरदरे बाल होते हैं वो। आपके आसपास कौन कौन से पशु या जानवर जिनके शरीर पर बाल होते हैं किंतु उनके रेशों या वस्त्र नहीं बनाए जा सकते? कुत्ता, बिल्ली, खरगोश, गधा, भैंस। उष्मा। अध्याय चार, इसमें कार्यपत्रक एक, दो स्टील के गिलास लेकर उसमें एक में गर्म पानी डालें और एक में बर्फ़ का पानी डालें, तो एक में गर्म पानी और एक में ठंडा पानी है। अब दोनों गिलासों के बाहर से छूकर देखिए क्या महसूस होता है। तो गर्म जो होता है वो तो गर्म ही लगता है, बाहर से गीला नहीं लगता, लेकिन ठंडे वाला जो है वो बाहर से गीला होता है। क्यों? गिलास के बाहर हवा में उपस्थित जल वाष्प संघनित होकर पानी की बूंदें जो होती है उससे चिपक जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ गिलास के अंदर बाहर हवा में उपस्थित जलवाष्प संघनन द्वारा जल की बूंदें बन जाती हैं, तो वह बाहर से गीला होता है। पसीना कहते हैं ना, गिलास को पसीना आ गया बर्फ़ डालने पर, तो वो पसीना नहीं है, वो पानी की बूंदें हैं। कहाँ से आई? जो हवा के अंदर जलवाष्प था उससे। अपने आसपास के कुछ गर्म व ठंडी वस्तुओं तथा पदार्थों की सूची बनाकर उन्हें वर्गीकृत करें। गर्म वस्तुएं चाय, कॉफ़ी, आग, गर्म सब्जी, गर्म पानी। ठंडी वस्तुएं आइसक्रीम, शीतल पेय यानी कोल्ड ड्रिंक्स, बर्फ़, जूस और ठंडी लस्सी। कार्यपत्रक दो में है, घर में किसी सदस्य को बुखार हो जाता है तो उसे डॉक्टर के पास ले जाते हैं। डॉक्टर कैसे पता लगाता है कि उसे कितना बुखार है? तो प्यारे बच्चों, डॉक्टर थर्मामीटर के द्वारा पता लगाता है। और डॉक्टरी थर्मामीटर का प्रेशर कितना होता है? पैंतीस से बयालीस डिग्री सेल्सियस होता है। ये आपने पढ़ा होगा अपने अध्यापक से। आगे है कि आपके स्कूल की प्रयोगशाला में ऐसा कोई यंत्र है जिससे गर्मी अथवा ताप का मापन कर सकते हैं? अपने अध्यापक से उसका नाम पूछ कर लिखें, उसका चित्र भी दिखाएं, इसका मात्रक अध्यापक से पूछें। प्रयोगशाला थर्मामीटर या तापमापी होता है जो माइनस दस से एक सौ दस डिग्री सेल्सियस तापमान को मापता है। चित्र बनाया हुआ है मैंने यहाँ पर। तापमान मापने वाले यंत्र से बर्फ़ के पानी का स्कूल की टंकी के पानी, गुनगुने पानी का ताप माप कर सारणी में लिखें। तो बर्फ़ का तो जीरो डिग्री सेल्सियस होगा, गुनगुने पानी का साठ हो सकता है, सत्तर अस्सी हो सकता है। टंकी के पानी का गर्मियों में अगर नापेंगे तो तापमान आप देख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर इकहत्तर लिखा है। एक स्टील की चम्मच लेकर उसके एक सिरे को मोमबत्ती की लोच से गर्म करें। थोड़ी देर बाद दूसरे सिरे को कैसा महसूस करेंगे? दूसरा सिरा भी गर्म हो जाता है क्योंकि उष्मा चालन द्वारा एक सिरे से दूसरे सिरे पर पहुँच जाती है। क्या लकड़ी का दूसरा सिरा चम्मच की तरह गर्म महसूस होगा? करके देखो, लिखो। नहीं, क्योंकि लकड़ी धातु नहीं है, केवल उष्मा का चालन धातुओं में ही होता है। आपके आसपास की कुछ चीज़ों की सूची बनाओ और उन्हें निम्न आधार पर वर्गीकृत करें। स्टील जो वस्तुएँ गर्म करने पर आसानी से गर्म हो जाती है, जो वस्तुएँ गर्म करने पर आसानी से गर्म नहीं होती। स्टील के बर्तन, तवा, चम्मच, लोहे की कढ़ाई, ये सब धातुएँ हैं, ये गर्म हो जाएंगी। लकड़ी से बनी वस्तुएं, खाना व चाय बनाने वाले बर्तनों का हैंडल, ये गर्म नहीं होते। अध्यापक से इस विषय में चर्चा करें कि जो वस्तुएं एक सिरे से गर्म करने पर आसानी से गर्म हो जाती है उन्हें क्या कहते हैं? तो सुचालक कहते हैं, जैसे धातुएं।
जैसे लोहा, तांबा सुचालक हैं जो आसानी से गर्म नहीं होते, उन्हें कुचालक कहते हैं, जैसे प्लास्टिक, लकड़ी। इसके बाद में पाठ पाँच है अध्यापक सॉरी अमल, अक्षारक और लवण। इसमें कार्यपत्रक एक है। कक्षा के सभी बच्चों को समूह में बैठाकर चर्चा करें खाने के फल तथा सब्जियों के स्वाद कैसे होते हैं तथा इसे निम्नलिखित सारणी में लिखें। जो फल तथा सब्जियाँ स्वाद में खट्टी लगती हैं उनके नाम इधर लिखने हैं। जो फल सब्जियाँ पदार्थ स्वाद में कड़वे लगते हैं उनमें घोल को छूने पर चिकने लगते हैं, इधर लिखना है। तो जो खट्टे होते हैं उसमें अम्ल होता है और जो कड़वे होते हैं उसमें क्षारक होता है। तो मैंने यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं, आप भी इसी तरीके से नाम लिख सकते हो, ठीक है। नींबू, इमली, टमाटर, कच्चा आम, आंवला, संतरा, कीनू, मौसमी, अंगूर खट्टे होते हैं, इसलिए इसमें इनमें अम्ल होता है। करेला, खीरा, ब्रोकली, कद्दू, मूली ये क्या होते हैं, कड़वे होते हैं, इनमें क्या होता है, अक्षारक होता है। कार्यपत्रक दो। आइए अब हम इन पदार्थों को बिना चखे बिना छुए कुछ परीक्षणों से अलग अलग करते हैं। कुछ फलों व सब्जियों के रस निकालकर तो रसोई में कुछ पदार्थों का घोल बनाकर प्रत्येक को दो अलग अलग प्रखलियों में डालकर प्रखली एक में हल्दी पाउडर, प्रखली दो में लिटमस का पाउडर घोल डालकर अवलोकन करें, उनके रंग में क्या परिवर्तन आया तथा इन परिवर्तनों को नोट करें। नींबू के रस में अगर हल्दी का पाउडर डालेंगे तो कोई परिवर्तन नहीं हुआ। लिटमस घोल डालने पर नींबू का रस लाल हो जाता है क्योंकि ये लिटमस के साथ लाल रंग देते हैं, क्योंकि अम्ल है उसमें। इमली का घोल कोई परिवर्तन नहीं होगा हल्दी डालने पर, लिटमस में लाल हो जाएगा क्योंकि इसमें भी अम्ल है। खाने का सोडा ये हल्दी पाउडर के साथ लाल हो जाता है क्योंकि इसमें अक्षारक है और लिटमस के साथ ये नीला हो जाता है। सिरका कोई परिवर्तन नहीं हुआ हल्दी के साथ तो, और लिटमस के साथ लाल हो गया। चूने का पानी अक्षारक है, लाल होगा हल्दी के साथ, वहाँ नीला ही रहेगा। साबुन का पानी अक्षारक होता है, लाल होगा और लिटमस घोल डालने पर नीला। टमाटर का रस कोई परिवर्तन नहीं होगा हल्दी के साथ तो, और अक्षारक के साथ कैसा होगा, लाल। इसका मतलब हल्दी जो पाउडर है वो अक्षारकों के साथ लाल रंग देता है, ठीक है। और जो अम्ल जो होते हैं वो नीले को लाल करते हैं और अक्षारक जो होते हैं वो लाल को नीला करते हैं। तो आप इनकी सीध में देख सकते हो। इसके अतिरिक्त अन्य पदार्थों का परीक्षण करें। दैनिक जीवन में इस प्रकार के पदार्थों की उपयोगिता तथा क्रियाओं के बारे में अध्यापक से चर्चा करें। इस खोज के आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दें। अम्लीय वर्षा क्या होती है? जब हवा में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड जैसे गैसें ज़्यादा हों तो वर्षा के पानी के साथ मिलकर अम्ल बनाती है, अम्लीय वर्षा कहते हैं। इससे फसल, इमारत व जंतुओं को हानि होती है। हमें कभी कभी खट्टी डकार क्यों आती है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो हमारे आमाशय पेट में अम्ल की अधिक मात्रा स्रावित होने पर इस प्रक्रिया को अतिअम्लता या अपच कहते हैं। तो हमारे पेट के अंदर कौन सा अम्ल बनता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है।
अग्निशमन यंत्र किस प्रकार कार्य करता है? अग्निशमन यंत्र में सोडियम बाइकार्बोनेट भरा होता है। जब आग पर इसको छिड़का जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। गर्म होने से इससे जो आग को कंबल की तरह ढक लेती है और आग बुझ जाती है। तांबे या पीतल के बर्तन चमकाने के लिए नींबू का प्रयोग क्यों करते हैं? तांबे या पीतल के बर्तनों की सतह पर अक्षारक कॉपर ऑक्साइड की परत जमी होती है, क्योंकि धातु, ये धातु हैं और धातु के ऑक्साइड अक्षारक होते हैं। नींबू में उपस्थित अम्ल इनसे अभिक्रिया करके हटा देते हैं और बर्तन की सतह चमकने लग जाती है। हमारे दांतों के खराब होने की क्या वजह है? जब भोजन के छोटे छोटे कण हमारे दांतों के बीच फंसे रह जाते हैं तो भोजन पर मुँह में उपस्थित जीवाणु क्रिया करते हैं तथा अम्ल बनाते हैं, जो हमारे दांतों की ऊपरी परत जो कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम फास्फेट की होती है, उसको खराब कर देते हैं अम्ल। आगे है भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन पार्ट छः। तो इसमें कार्यपत्रक एक है, निम्नलिखित क्रियाकलापों तथा गतिविधियों को करने के पश्चात उनमें होने वाले बदलाव अथवा परिवर्तन का ध्यान से अवलोकन करें तथा सारणी में नोट करें। बर्फ का पिघलना क्या आकार में परिवर्तन हुआ? हाँ। क्या आकृति में परिवर्तन हुआ? हाँ। कोई परिवर्तन अन्य ठोस से द्रव हुआ है? बिल्कुल। मोमबत्ती का जलना आकार में परिवर्तन हुआ? हाँ। क्या आकृति में परिवर्तन हुआ? हाँ। ठोस से द्रव या वाष्प बनता है। कागज का जलना? हाँ, आकार में परिवर्तन हुआ, आकृति में, और राख नया पदार्थ बना। गेहूँ का आटा, इसमें भी हाँ। क्या आकृति में परिवर्तन हुआ? हाँ। आकार बदलता है गेहूँ के अंदर, मोटा होता है गेहूँ का दाना, फिर उसको पीस देते हैं तो बारीक छोटे कण हो जाते हैं। दूध से दही बनना आकार में परिवर्तन हुआ क्या? हाँ हाँ, और नया पदार्थ बना। पानी का वाष्प बनाना, तो इसमें भी आकार में परिवर्तन हुआ, हाँ हाँ, और क्या बना? द्रव से वाष्प बना। अपने अध्यापक से चर्चा करें कि उपरोक्त परिवर्तन में कोई नया पदार्थ बनता है तो नया पदार्थ जहाँ बनेगा वो रासायनिक परिवर्तन है या केवल उसकी अवस्था में परिवर्तन हुआ। इन दोनों प्रकार के परिवर्तनों के अलग अलग क्या नाम देंगे? अपने अध्यापक से चर्चा करें तो जहाँ अवस्था बदलेगी वहाँ सिर्फ भौतिक होगा और जहाँ नया पदार्थ बनेगा वो रासायनिक होगा। कार्यपत्रक दो में अपने पास होने वाले परिवर्तनों की एक सूची बनाई थी, इन परिवर्तनों को वर्गीकृत करें, किन परिवर्तनों को वापस पलटा जा सकता है किन को वापस नहीं पलटा जा सकता। तो कागज का जलना, क्या आप इसको वापस जलने के बाद जो राख बन गई उसको पल वापस कागज़ बना सकते हो? तो नहीं। दूध से दही बनना, क्या दही से वापस दूध बन सकता है? नहीं। बर्फ़ का पिघलना, बर्फ़ पिघल गई तो उसको वापस फ्रिज में रख के जमा देंगे तो हाँ, वापस उस रूप में ला सकते हैं। मोमबत्ती का जलना, क्या मोमबत्ती वापस बनाई जा सकती है? नहीं। पानी का वाष्प बनाना, हाँ, इससे वाष्प से वापस पानी बनाया जा सकता है, हाँ। नमक का पानी में घुलना, हाँ, वापस इनको अलग अलग भी किया जा सकता है। लोहे पर जंग लगना, जंग लगने के बाद लोहा वापस से नहीं बनाया जा सकता, तो नहीं। इसके बाद में है अपने अध्यापक से चर्चा करें कि हमारे आसपास होने वाले उपयोगी रासायनिक परिवर्तनों की सूची बनाए थे, उनमें से उत्क्रमणीय अनुत्क्रमणीय तथा भौतिक और रासायनिक में वर्गीकृत करें। तो यहाँ पर गुब्बारे में हवा भरना, तो कैसा परिवर्तन है? उत्क्रमणीय वापस उसी रूप में लाया जा सकता है, तो भौतिक परिवर्तन होगा। कागज़ की नाव, कागज़ की नाव बना ली, अगर खेल लिए वापस सीधा कर लिया, कागज़ बन गया, तो उत्क्रमणीय है, भौतिक परिवर्तन है। सब्जी का पकाना, पकी हुई सब्जी वापस कच्ची सब्जी नहीं बन सकती, तो अनुत्क्रमणीय परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन है, नया पदार्थ बना। लकड़ी का जलना, राख बनेगी, राख से वापस लकड़ी नहीं बनाई जा सकती, तो अनुत्क्रमणीय है, तो ये किस प्रकार का परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन है। तो प्यारे बच्चों, ये थे एक से छः तक के पाठ।
विज्ञान उड़ान कार्य पुस्तिका के जो आज हमने हल किए। इसी तरीके से हम आगे पाँच पाँच छः छः पाठों को एक साथ हल करेंगे। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं, एक बार फिर से आपको कह रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बॉल जो बेल है उनको ऑन कर लें ताकि जो भी वीडियोज़ लें आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए। धन्यवाद।